Hello Everyone Friends, आपके अपनी इस YouTube चनल में आप सभी का स्वागत है Friends आज का वीडियो सभी उनिविश्टिस के सभी स्टूडन्स के लिए बहुत इंपॉर्टन वीडियो है Friends और वीडियो बहुत शॉर्ड है इसलिए सभी को वीडियो में लास्तक बने रहेना है Friends और Friends बहुत सारे स्टूडन के मुझे कमेंट्स आ रहे हैं सर रिजल्ट कब तक डिकलेर हुना है और कुछ कोर्सेश के रिजल्ट भी डिकलेर हुए है लेकिन आप रिजल्ट डिकलेर हुना बंद हुआ है result declare होना क्यों stop हुआ है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि आप दिवाली है आप सभी को पता है दिवाली के वजह से सभी universities ने अपने करमचारियों को छुट्टी दी है तो छुट्टी कब तक दी है 13 नोविंबर से लेकर 16 नोविंबर तक सभी करमचारियों को छुट्टी दी गई है तो इसलिए result declare होना stop हुआ है तो 16 नोविंबर के बाद 17 नोविंबर से आपके result declare होना start हो जाएंगे और कुछ-कुछ universities के अभी तक तो result declare भी हुए नहीं है तो दीवाली के वज़े से declare declare नहीं हुए है तो आपके result दीवाली के बाद start हो जाएंगे declare होना इसलिए तब तक तो आपको wait करना होगा कोई भी tension लेने के ज़र्वत नहीं है आप सब pass हो जाएंगे और friends यदि किसी भी universities का किसी भी courses का result declare होता है तो मैं उसका notification आपको दे दूँगा यदि आपने चैनल को subscribe किया नहीं है तो notification पाने के लिए चैनल को free में subscribe कर सकते है बिल्कुल free of cost है friends और friends वीडियो अच्छा लगए वीडियो को like भी कर सकते है यदि आपके मन में कोई भी doubts है तो वीडियो के नीचे comment box में आप जरूर लग सकते है friends मैं उसका answer जरूर दूँगा तो friends फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जय हैंड वन्दे मात्रम